साथियों नमस्कार, यूथ कंपटीशन टाइम्स के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी मित्रों का स्वागत है। साथियों, जैसा आज की जो ऑनलाइन लाइव क्लास चलती है वो टेक्निकल इशू के कारण नहीं चल पाई, उसमें ज्यादातर वफिंग हो रही थी जिसके कारण से क्लास को रोकना पड़ गया। तो हम लोग आज की क्लास में जनजाति आंदोलन के बारे में पढ़ रहे थे और आज हम लोगों का टारगेट ये था कि जितने भी जनजाति आंदोलन हुए हैं उनको हम लोग कंप्लीट कर लें, लेकिन लाइव नहीं हो पाया है, जिसके कारण से हम लोग इसको रिकॉर्डेड फॉर्म में क्लास को रिकॉर्ड करेंगे और उसके बाद से इसको पब्लिक कर दिया जाएगा। ठीक है, तो चलिए आज की क्लास में सबसे पहले हम लोग जितने भी जनजाति आंदोलन हुए हैं उनको हम लोग तैयार करते हैं। जितने भी लोक सेवा आयोग में इस प्रश्न को पूछा गया है जनजाति आंदोलन से रिलेटेड, उसको करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और पहले प्रश्न पर हम लोग चलते हैं। प्रमुख जनजाति आंदोलन जो हुए हैं उसमें हमारा जो पहला प्रश्न है, इस स्टेटमेंट को पढ़िए। क्या कह रहा है, बोला कि भारत में 19वीं शताब्दी का जनजाति आंदोलन भूमि विस्थापन की प्रक्रिया एवं वन विधियों की पुनर्स्थापना का परिणाम था। तो साथियों, जो जितने भी जनजाति आंदोलन हुए थे उन जनजाति आंदोलन के होने का पीछे का एक प्रमुख कारण क्या था कि अंग्रेजों के द्वारा जनजातियों के जनजातियों के मैटर में क्या करना, जनजातियों के मैटर में अपना हस्तक्षेप करना। जैसे कि जो आदिवासी समूह के लोग थे वो क्या करते थे, वो अपना जीवन एकांत में व्यतीत करना चाहते थे, वो बाहरी दुनिया से मतलब लेना नहीं चाहते थे। उनके कृषि करने की पद्धति अलग थी, वनों को अपने हिसाब से वो लोग उनके फलों को जो अपने मतलब वनों को अपने हिसाब से ट्रीट करते थे। लेकिन अंग्रेज क्या किए, अंग्रेजों के द्वारा उसमें हस्तक्षेप किया गया। हस्तक्षेप करने के कारण से जनजाति विद्रोह की भावना उत्पन्न होने लगी और कई बैक टू बैक जनजाति आंदोलन हुए थे। ठीक है, तो जनजाति आंदोलन के पीछे का प्रमुख कारण यही था। तो बोला कि 19वीं शताब्दी में जनजाति आंदोलन भूमि विस्थापन की प्रक्रिया एवं वन विधियों की पुनर्स्थापना का परिणाम था। आप कहेंगे कथन एक सही है। कथन दो की बात कर रहा है कि भारत के स्वतंत्रता आंदोलन ने जनजातियों द्वारा झेली गई समस्याओं का समाधान किया, तो आप कहेंगे कथन दो गलत है। तो यहाँ पर कथन एक तो सही है लेकिन दूसरा गलत है, तो हम कहेंगे कि इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा, C is the right option. पहला कथन तो सत्य है लेकिन दूसरा कथन गलत है। चलिए आगे चलते हैं, अगले प्रश्न पर चलते हैं। प्रश्न संख्या दो, और प्रश्न संख्या दो क्या कर रहा है, बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सभी जनजातीय विद्रोह का सामान्य कारण क्या था। तो इस जितने भी जनजातीय आंदोलन हुए थे, जनजातीय आंदोलन का एक जो जनरल रीजन था वो क्या था, वो था औपनिवेशिक प्रशासन द्वारा जनजातियों की पृथकता को समाप्त करना और उन्हें उपनिवेशवाद की परिधि में लाना। तो जितने भी जनजाति आंदोलन हुए थे उसके पीछे का एक प्रमुख कारण ये था कि उपनिवेश, मतलब अंग्रेजों के द्वारा उन्हें उपनिवेश की परिधि में लेके आना, उपनिवेश के अंदर लेके आना और जो जनजातियों के द्वारा पृथकता मतलब अलग से अपनी जीवन जीने की पद्धति थी, अपने वनों को ट्रीट करने की अलग पद्धति थी, कृषि करने की अलग पद्धति थी, उसमें हस्तक्षेप करने के कारण क्या हुआ, जनजाति आंदोलन प्रारंभ हो गए थे, जनजाति विद्रोह हुए थे। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, B is the right option. चलिए आगे चलते हैं। अगला जो हमारा प्रश्न है, प्रश्न संख्या तीन, बोला कि भारत में भारत में 19वीं शताब्दी के जनजाति विद्रोह के लिए निम्नलिखित में से कौन से तत्व ने साझा कारण मुहैया किया? ठीक है, कौन सा तत्व साझा मुहैया करवाया? तो यहाँ पर सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, D is the right option, जनजाति समुदायों की प्राचीन भू संबंधी व्यवस्था का संपूर्ण विदारण। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, D is the right option. चलिए आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या चार पर चलते हैं और अगला सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारे सामने प्रश्न आ गया है संथाल विद्रोह के बारे में। अब आपसे यहां पर प्रश्न पूछा जाता है कि संथाल विद्रोह कब स्टार्ट हुआ, तो आप कहेंगे कि 1855-56 में संथाल विद्रोह स्टार्ट हुआ। आपसे दूसरा प्रश्न पूछा जाता है कि संथाल विद्रोह कहां पर स्टार्ट हुआ था, तो आप कहेंगे कि संथाल विद्रोह जो था वो भागलपुर, जो बिहार में डिस्ट्रिक्ट है भागलपुर, तो भागलपुर से लेकर राजमहल के बीच में संथालों या संथालों की जमीनें थी और संथालों की सबसे ज्यादा जनसंख्या निवास करती थी और अंग्रेजों के द्वारा वहां की भूमि का सीमांकन करवाया गया और सीमांकन करवाने के बाद वहां पर पट्टे पर देना जाना शुरू कर दिया गया, जिसके कारण से संथाल विद्रोह प्रारंभ हो गया। और अंग्रेजों के द्वारा 1832 में, डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा चुका है, अंग्रेजों के द्वारा संथालों की भूमि जो थी उसका सीमांकन 1832 में करवाया गया था, जिसके कारण से आगे जब पट्टे पर दिया जाना शुरू किया गया तो जिसके कारण से संथाल विद्रोह पैदा हो, मतलब उत्पन्न हो गया। अब आपसे तीसरा प्रश्न यहाँ पर पूछा जाता है कि जो संथाल विद्रोह हुआ था, संथाल विद्रोह को संथाल विद्रोह को नेतृत्व देने का कार्य किसने किया, संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था, तो आप कहेंगे कि संथाल विद्रोह का नेतृत्व सिद्धो और कान्हो दोनों के द्वारा किया गया था। ठीक है, तो ये सारी चीजें आपको तैयार रखनी पड़ेगी। पढ़ते हैं अब 1855 के संथाल हुल, संथाल विद्रोह के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला स्टेटमेंट दिया हुआ है, संथाल लोग निराशाजनक स्थिति में थे क्योंकि जनजातीय भूमि पट्टे पर दी गई थी। यह बात बिल्कुल सत्य है। संथाल के जो थे, संथालों के संथाल जनजाति के लोगों में अविश्वास पैदा हो गया था, या एक तरीके से बात कहें तो उनकी भूमि को पट्टे पर अंग्रेजों के द्वारा शुरू शुरू किया गया देना, इसके कारण से क्या हुआ, उसमें असंतोष पैदा हो गया था। तो पहला बिल्कुल सत्य है। दूसरा, संथाल विद्रोहियों के साथ अंग्रेज अधिकारियों ने बहुत नरमी से पेश किया, तो यह गलत हो जाएगा। संथाल के अविसा आवासित क्षेत्रों को अंततः संथाल परगनाओं के नाम से जाने जाने वाली अलग प्रशासनिक इकाइयों में संगठित कर दिया गया, तो आप कहेंगे कि यह सत्य है। चौथा क्या है? चौथा गलत है। तो यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर सही ऑप्शन क्या हो जाएगा कि D is the right option. पहला और तीसरा स्टेटमेंट सही है, जबकि दूसरा और चौथा क्या है, गलत है। आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या पांच पर चलते हैं। प्रश्न संख्या पांच क्या कर रहा है, बोला कि संथाल विद्रोह के शांत हो जाने के बाद, संथाल विद्रोह के शांत हो जाने के बाद औपनिवेशिक शासन के द्वारा कौन से उपाय किए गए। संथाल विद्रोह जब समाप्त हो गया, अंग्रेजों के द्वारा संथाल विद्रोह का क्रैकडाउन किया गया, उसके बाद से अंग्रेजों के द्वारा क्या किया गया था, अंग्रेजों के द्वारा पहला स्टेटमेंट लिखा हुआ संथाल परगना नामक राज्य क्षेत्र का सृजन किया गया था। तो भागलपुर से राजमहल के बीच का जो भूमि था वहां पर जो आदिवासी निवास करते थे, संथाल के लोग निवास करते थे, तो उनको क्या किया गया, उनके क्षेत्र को क्या किया गया, संथाल परगना, संथाल एक से एक अलग से संथाल परगना बनाया गया। तो पहला बिल्कुल सत्य है। दूसरे पर चलते हैं, बोल रहा है किसी संथाल का गैर संथाल को भूमि अंतरण करना गैर कानूनी हो गया था। तो अंग्रेजों के द्वारा एक कानून और बनाया गया कि जितने भी संथालों की जो भूमि है, संथालों की भूमि को अब कोई गैर संथाल नहीं ले सकता है, ठीक है। तो भूमि स्थानांतरण को, अंतरण को गैर कानूनी कर दिया गया था। तो यह भी कथन सत्य है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा, दोनों कथन सत्य हैं, C is the right option, यहां पर सही हो जाएगा, सी बिल्कुल सही हो जाएगा। इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा, सी बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। प्रश्न संख्या छह क्या कह रहा है, बोला कि 1855 के संथाल हुल के संदर्भ में, 1855 में जो संथाल विद्रोह था, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। पहला दिया हुआ है कि भागलपुर के पास मेजर बारो ने संथाल लड़ाई में हार गया था। तो जब 1855 में संथाल विद्रोह स्टार्ट हुआ तो इसका नेतृत्व सिद्धो और कान्हो के द्वारा किया गया था। और पहली बार सबसे पहला संथाल विद्रोह को क्रैक डाउन करने के लिए अंग्रेजों के द्वारा मेजर बारो को भेजा गया था, लेकिन वो मेजर बारो भागलपुर के पास में वो इस युद्ध में हार गया था। तो पहला तो बिल्कुल सही है। दूसरा, गोक्को गोड्डा एक महत्वपूर्ण नेता था, गोक्को गोड्डा का, ठीक है, तो ये भी बात सत्य है। गोक्को जो था कहाँ का, गोड्डा का एक महत्वपूर्ण नेता था। तीसरा दिया हुआ, इस संदर्भ में महाजन दीना ना, दीना दीनदयाल राय भी एक महत्वपूर्ण नाम है, तो यह भी सत्य है, ठीक है, यह भी सत्य है। चौथा, एक समय था जब मुजफ्फरपुर के पास निकट गंगा घाटी के क्षेत्र पर संथालों का पूर्ण वर्चस्व था। तो यहाँ पर यह कथन तो गलत हो जाएगा, सही ऑप्शन हो जाएगा C is the right option. इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा, सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तीनों क्या है, बिल्कुल सही है, तीनों, पहला दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट, ये तीनों बिल्कुल सही है भाई। क्लियर है। चलिए आगे चलते हैं हम लोग, अब अगले प्रश्न पर चलते हैं। जो हमारा अगला प्रश्न है उसको देखते हैं, ठीक है।
चलिए आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या सात पर चलते हैं। प्रश्न संख्या सात क्या कर रहा है? बोल रहा है ब्रिटिश सरकार द्वारा दमन ए कोह का निर्माण निम्न में से किस समुदाय को बसाने के लिए किया गया था? तो अभी हम लोग पढ़े थे कि जो भागलपुर से लेकर राजमहल का क्षेत्र था उसको दमन ए कोह के नाम से जाना जाता था। उस क्षेत्र को अंग्रेजों के द्वारा दमन ए कोह का नाम दिया गया था। ठीक है, तो बोल और वहां पर संथालों को फिर से बसाने के लिए यह कार्य किया गया था। तो यहां पर सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? A is the right option, Santhal बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। प्रश्न संख्या आठ। प्रश्न संख्या आठ क्या कर रहा है? बोला कि राजमहल क्षेत्र में दमन एक कोह का क्या अर्थ था? दमन एक कोह क्या अर्थ था? पहला ऑप्शन दिया हुआ है भूमि का एक विशाल क्षेत्र जिसका सीमांकन किया गया था और जिसे संथालों की भूमि को घोषित किया गया था। तो यहां पर सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? A is the right option, A यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा। दमन को क्या है? भूमि का एक विशाल क्षेत्र था जिसका सीमांकन कब किया गया था? सीमांकन 1832 में अंग्रेजों के द्वारा किया गया था और जिसे संथालों की भूमि को घोषित किया गया था। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? A is the right option यहां पर हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। प्रश्न संख्या नौ। प्रश्न संख्या नौ क्या कर रहा है? बोला संथाल विद्रोह के संबंध में दमन ए कोह का क्या अर्थ है? दमन ए कोह का क्या अर्थ है? संथाल जनजाति का संगठन, संथालों द्वारा उठाई गई मांगे, राजमहल पहाड़ियों के पास की जो जमीन थी, राज भागलपुर से लेकर राजमहल पहाड़ी के बीच का जो भाग था वो संथाल आदिवासी वहां पर निवास करते थे और वहां की जो भूमि थी उसको दमन ए कोह के नाम से जाना जाता था। C is the right option, C यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या दस पर चलते हैं। प्रश्न संख्या दस क्या कर रहा है? बोल रहा है कि निम्नलिखित में से किस वर्ष में ब्रिटिश शासन ने संथालों को बसाने के लिए एक बड़े भूभाग दमन एक कोह के रूप में सीमांकन किया था? सीमांकन किस ईयर में किया था? तो सीमांकन किया था 1832 में। ठीक है, अंग्रेजों के द्वारा जो भूमि थी भागलपुर से लेकर राजमहल के बीच की जो भूमि थी उसका सीमांकन कब किया गया था? उसका सीमांकन 1832 में किया गया था। D is the right option. ठीक है, सीमांकन 1832 में किया गया था। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। प्रश्न संख्या ग्यारह। प्रश्न संख्या ग्यारह क्या कह रहा है? बोल रहा है कि किस स्थान पर आदिवासियों ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया था? तो बिहार यहां पर सही ऑप्शन हो जाएगा, बिहार, और कोई नहीं है। तो यहां पर सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? A is the right option. चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए प्रश्न संख्या बारह, अभी हम लोग पढ़े कि जो हमारा संथाल विद्रोह था 1855-56 में हुआ था, उसका नेतृत्व तो सिद्धू और कान्हो के द्वारा किया गया था। क्यों इसका ये विद्रोह हुआ था? तो अंग्रेजों के द्वारा राजमहल से भागलपुर के बीच में जो जमीनें थी उसका सबसे पहले सीमांकन 1832 में करवाया गया था और बाद में अंग्रेजों के द्वारा भूमि को पट्टे पर दिया जाना शुरू कर दिया गया था, जिससे संथाल जो जनजाति के लोग थे उनके अंदर अविश्वास और विद्रोह पैदा हुआ, जिसके कारण से संथाल विद्रोह, संथाल जनजाति विद्रोह पैदा हो गया, जिसका नेतृत्व सिद्धू और कान्हो ने किया था। ठीक है, तो ये सारी चीजें थी। तो सिद्धो और कान्हो किस मूवमेंट से जुड़े हुए थे? तो आप कहेंगे कि सिद्धो और कान्हो संथाल विद्रोह से जुड़े हुए थे। D is the right option. इसको कम से कम तीन से चार बार विभिन्न लोक सेवा आयोग में पूछा जा चुका है। हिमाचल प्रदेश पीसीएस में पूछा गया, उत्तर प्रदेश पीसीएस में पूछा गया, मध्य प्रदेश पीसीएस में पूछा गया और उत्तर प्रदेश पीसीएस में दूसरी बार पूछा जा चुका है। तो कुल चार बार इस प्रश्न को एट is it यही प्रश्न टिपा गया है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं प्रश्न संख्या तेरह पर। प्रश्न संख्या तेरह घुमा के पूछा है, संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? तो संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? सिद्धो और कान्हो के द्वारा किया गया था। D is the right option. Sidho और कान्हो के द्वारा संथाल विद्रोह का नेतृत्व किया गया था। चलिए आगे चले, अगले प्रश्न पर चलते हैं। प्रश्न संख्या चौदह बोल क्या रहा है, निम्न में से संथाल विद्रोह कब हुआ था? संथाल विद्रोह का टाइम पीरियड पूछ रहा है कि संथाल विद्रोह कब हुआ था। तो हम लोग पढ़ चुके थे, अभी हम लोगों ने पढ़ा कि जो संथाल विद्रोह हुआ था वो कब स्टार्ट हुआ था, अठारह सौ पचपन छप्पन में हमारा संथाल विद्रोह स्टार्ट हो गया था। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा इस प्रश्न का? इस प्रश्न को बिहार पीसीएस 2017 में पूछा जा चुका है, जिसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? इसका सही ऑप्शन हो जाएगा D is the right option. इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? डी बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, आगे चलते हैं प्रश्न संख्या पंद्रह पर। और प्रश्न संख्या पंद्रह क्या कर रहा है, 1855 में संथालों ने किस अंग्रेज कमांडर को हराया था? 1855 में जब संथालों के द्वारा विद्रोह स्टार्ट किया गया था तो अंग्रेज के द्वारा एक मेजर, जो सेना का अधिकारी था मेजर, उसको भेजा गया था इसको क्रैक डाउन करने के लिए। और वहां पर संथालों ने किसको, अंग्रेजों का एक था मेजर बारो, और मेजर बारो यहां पर सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, मेजर बारो को हराया था। ठीक है, मेजर बारो को हराया था। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, C is the right option. इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा, सी बिल्कुल सही हो जाएगा। इसको कब पूछा गया, बिहार पीसीएस 2004-5 में इस प्रश्न को पूछा जा चुका है। सी यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 16 पर चलते हैं। प्रश्न संख्या 16 क्या कर रहा है, बोला ब्रिटिश के खिलाफ कंद विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? ठीक है, ब्रिटिशों के खिलाफ, ब्रिटिशों के खिलाफ कंद विद्रोह का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? अब आपसे जब पूछा जाएगा कि कंद विद्रोह के बारे में पूछा जाएगा, किसके बारे में, कंद विद्रोह। और ये जो कंद विद्रोह था ये कब स्टार्ट हुआ था, तो आप कहेंगे कि अठारह सौ पचपन, अठारह सौ छप्पन सत्तावन में ये कंद विद्रोह स्टार्ट हुआ था। और ये जो कंद जनजाति थी किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था, कंध जनजाति, कंध जनजाति इनके द्वारा इस विद्रोह को स्टार्ट किया गया था। और ये जो कंध जनजाति है, ये कहां पर, ये जो विद्रोह स्टार्ट हुआ था वो कहां पर, उड़ीसा में। बेसिकली सबसे ज्यादा इसका कंसंट्रेशन उड़ीसा में रहा था। ये विद्रोह उड़ीसा में स्टार्ट हुआ था और इसका नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? कंद विद्रोह जो हुआ था इसका नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? तो आप तुरंत बताएंगे चक्र बिश्नोई। किसके द्वारा किया गया था? चक्र बिश्नोई के द्वारा इसका नेतृत्व किया गया था। ठीक है, तो यहां पर सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? A is the right option, Chakra Bishnoi के द्वारा इसका नेतृत्व किया गया था। A is the right option. ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, हम लोग अगले प्रश्न पर चलते हैं। प्रश्न संख्या सत्रह पर चलते हैं। प्रश्न संख्या सत्रह क्या कर रहा है? बोल रहा है मानव बलि प्रथा का निषेध करने के कारण अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने वाली जनजाति का नाम कौन सा था? ठीक है, ठीक है, अच्छा ये जो कंद विद्रोह हुआ था, कंद विद्रोह क्यों हुआ था? क्योंकि कंद, कंद जो ये जनजाति थी, ठीक है, खोंड जनजाति, कौन सी जनजाति थी? खोंड जनजाति थी, और उनके द्वारा क्या किया जाता था? उनके द्वारा मानव को बलि दिया जाता था। ठीक है, मानव बलि दिया जाता था, जिसके कारण ही यह हुआ था शुरू। ठीक है, तो यहां पर बोल रहा है कि मानव बलि प्रथा का निषेध करने के कारण अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने वाली जनजाति का नाम क्या हो जाएगा? खोंड। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? B is the right option, Khond जनजाति। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं, हम लोग अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला जो हमारा प्रश्न है उसको हम लोग देखते हैं। बोला है अठारह नंबर, प्रश्न संख्या अठारह क्या कर रहा है? अठारह सौ सत्तर के दशक में खेरवाड़ अथवा सफाहार आंदोलन निम्नलिखित में से किस विचारधारा का प्रचार करता है? किसकी बात कर रहा है? खेरवाड़, खेरवाड़ अथवा सफाहार आंदोलन। ठीक है, और खेरवाड़ या सफाहार आंदोलन जो स्टार्ट हुआ था वो कब स्टार्ट हुआ था? ये अठारह सौ सत्तर में यह आंदोलन क्या हुआ था? स्टार्ट हुआ था, प्रारंभ हुआ था। कौन सा? खेरवाड़ या सफाहार आंदोलन। ठीक है, और आपसे पूछेगा कि इसका काम क्या था, इसका जो साथियों क्या था? एकेश्वरवाद। ठीक है, इस ये जो विद्रोह हुआ था, मतलब ये, ये जो खेरवाड़ अथवा सफाहार आंदोलन था, इसका कार्य था एकेश्वरवाद और आंतरिक समाज सुरक्षा को व्यवस्थित करना। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या उन्नीस पर चलते हैं। प्रश्न संख्या उन्नीस क्या कर रहा है? बोला कि अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने वाला प्रथम जनजाति समूह कौन सा था? अंग्रेजों के विरुद्ध, ठीक है, अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने वाला प्रथम जनजाति समूह कौन सा था? प्रश्न संख्या उन्नीस। तो आप बताएंगे साथियों, जो खासी समूह, खासी, खासी जनजाति थी, तो खासी जनजातियों के द्वारा एक खासी विद्रोह स्टार्ट किया गया था, और यही खासी जो जनजाति है ये क्या अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने वाला पहला, पहला जनजाति कौन था? खासी था। ठीक है, तो यहां पर सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? C is the right option. ठीक है, तो यहां पर सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? प्रश्न संख्या बीस का सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? खासी बिल्कुल सही हो जाएगा।
जैसे इसमें लिखा रहता है उपयुक्त के
हाँ कुछ क्वेश्चन।
नहीं देखता।
चलिए आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 20 पर। और प्रश्न संख्या 20 से क्या कर रहा है, बोला कि वर्ष 1765 में दीवानी प्रदान करने के बाद ब्रिटिश सबसे पहले निम्नलिखित में से किस पर्वतीय जनजाति के संपर्क में आए थे? किस पर्वतीय जनजाति के संपर्क में आए थे? तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? यहाँ पर सही ऑप्शन हो जाएगा खासी। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? B is the right option, Khasi यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, प्रश्न संख्या 21 पर। प्रश्न संख्या 21 क्या कर रहा है, बोला 1829 में अंग्रेजों के विरुद्ध खासी जनजाति विद्रोह का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? तो 1829 में जो अंग्रेजों के विरुद्ध खासी जनजाति था, इसका विद्रोह, इसका जो नेतृत्व किया गया था वो किसके द्वारा? तिरोत सिंह कहीं पर लिखा रहता है, कहीं पर तीरथ सिंह लिखा रहता है। तो दोनों चीजें आप जानते रहेंगे, दोनों नाम से आप परिचित रहेंगे। तिरोत सिंह के द्वारा इसका नेतृत्व किया गया था। तो A is the right option, A इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है भाई? चलिए ठीक है, आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर हम लोग चलते हैं प्रश्न संख्या 22 पर। प्रश्न संख्या 22 क्या कर रहा है? प्रश्न संख्या 22 कर रहा है कि 1831 का कोल विद्रोह किस क्षेत्र में हुआ था? किसकी बात कर रहा है? कोल विद्रोह। और कोल, जो 1831 में कोल विद्रोह हुआ था उसका क्षेत्र कौन सा था? छोटा नागपुर पठार, जो मतलब छोटा नागपुर वाला क्षेत्र है वहां पर था, कोल विद्रोह हुआ था। तो प्रश्न संख्या सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? 22 का सही ऑप्शन हो जाएगा Chota Nagpur, D is the right option. आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर चलते हैं प्रश्न संख्या 23 पर। प्रश्न संख्या 23 क्या कर रहा है? 1831 में बुद्धो भगत के नेतृत्व में कोल विद्रोह किस क्षेत्र में हुआ था? तो जो कोल विद्रोह हुआ था वो कब हुआ था? 1831-32 में कोल विद्रोह स्टार्ट हुआ था और किसके नेतृत्व में हुआ था? बुद्धो भगत के नेतृत्व में हुआ था। और उसका जो क्षेत्र था वो कौन सा था? सिंह भूमि वाला जो क्षेत्र था वहां पर। इसमें सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? सिंह भूमि हो जाएगा। ऑप्शन बी यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला जो हमारा प्रश्न है प्रश्न संख्या 24। प्रश्न संख्या 24 क्या कर रहा है? बोल रहा है कोल विद्रोह 1831-32 का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? किसकी बात कर रहा है? कोल विद्रोह। तो कोल विद्रोह जो हुआ था 1831-32 में, इसका नेतृत्व बुद्धू भगत के द्वारा किया गया था। ठीक है, सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? A is the right option, Buddhu Bhagat. चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। प्रश्न संख्या 25। प्रश्न संख्या 25 क्या कर रहा है? बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी घटना महाराष्ट्र में घटित हुई थी?
कौन सी घटना? तो साथियों जो भील विद्रोह हुआ था, भील, अगर आपसे प्रश्न दो चीजें पूछा जाता है, जियोग्राफी में एक प्रश्न पूछा जाता है कि सबसे ज्यादा जनजाति किसकी, मतलब किस जनजाति की सबसे ज्यादा संख्या है, तो उसमें आप बताते हैं जो भील जनजाति है, भील जनजाति की संख्या सबसे ज्यादा है। और भील जनजाति जो है वो गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और राजस्थान के क्षेत्रों में निवास करती है। ठीक है, तो वहां पर उनके द्वारा भील विद्रोह किया गया था और महाराष्ट्र में घटित हुआ था कौन सा, भील विद्रोह हुआ था। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, A is the right option. ठीक है, ए यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, प्रश्न संख्या 26 पर। प्रश्न संख्या 26 क्या कर रहा है, अंग्रेजों द्वारा विरुद्ध, अंग्रेजों के विरुद्ध भीलों के द्वारा क्रांति प्रारंभ की गई थी। कहां पर क्रांति प्रारंभ की गई थी? तो जहां पर भील की जनसंख्या ज्यादा होगी वहीं पर तो करेंगे। और यहां पर सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, मध्य प्रदेश और Maharashtra, A is the right option. Clear है? चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला जो प्रश्न है प्रश्न संख्या 27, और क्या कह रहा है, हो विद्रोह की बात कर रहा है कि हो विद्रोह कब स्टार्ट हुआ था। तो आप बताएंगे कि हो विद्रोह जो था 1820-21 के दौरान प्रारंभ हुआ था। C is the right option. हो विद्रोह 1820-21 में प्रारंभ हुआ था। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, प्रश्न संख्या 28। प्रश्न संख्या 28 क्या कर रहा है, बोला कि मुंडा विद्रोह का नेता कौन था? मुंडा विद्रोह। अब यहां पर आपको साथियों मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट होंगे, इनको तैयार करना पड़ेगा। तो मुंडा विद्रोह की बात करेगा तो इससे रिलेटेड बिरसा मुंडा जो थे मुंडा विद्रोह के नेता थे। A is the right option. ठीक है, मुंडा विद्रोह के नेता कौन थे? बिरसा मुंडा। ठीक है, चलिए तो आगे अब हमसे पूछ क्या रहा है कि मुंडा विद्रोह का नेता कौन था, तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, A is the right option, Birsa Munda. ठीक है, चलिए आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 29। प्रश्न संख्या 29 किसकी बात कर रहा है, बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र कौन सा था? तो ये जो रांची वाला क्षेत्र था, बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र था रांची वाला। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, B is the right option. Birsa Munda का जो क्षेत्र था वो कौन सा था, रांची था। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 30 पर चलते हैं। क्या कह रहा है, बोला मुंडाओं ने विद्रोह खड़ा किया था कब? तो मुंडा विद्रोह जो हुआ था वो कब स्टार्ट हुआ था, 1885 से लेके 1900 तक क्या चला था, हमारा मुंडा विद्रोह चला था। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, A is the right option. Start कब हुआ था, अठारह सौ, अठारह सौ पचासी नहीं, अठारह सौ पंचानवे में स्टार्ट हुआ था। कब, अठारह सौ पंचानवे में स्टार्ट हुआ था। D is the right option. चलिए आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 31 की बात कर रहा है, बोल रहा कि बिरसा मुंडा के गुरु कौन थे? बिरसा मुंडा के गुरु कौन थे? स्वामी सहजानंद थे, आनंद पांडे थे, जतरा भगत थे या एम एन राय थे? तो आप बताएंगे साथियों बिरसा मुंडा के जो गुरु थे उनका नाम था आनंद पांडे। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, B is the right option. Birsa Munda के जो गुरु थे उनका नाम क्या था, आनंद पांडे था। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, प्रश्न संख्या 32 पर चलते हैं। और प्रश्न संख्या 32 क्या कर रहा है कि भारत के इतिहास के संदर्भ में उल गुलान अथवा महान उपद्रव निम्नलिखित में से किस घटना को कहा जाता है? तो जो हमारा भील वि-, अ, जो हमारा हुआ था कौन सा विद्रोह, बिरसा मुंडा विद्रोह जो हुआ था, मुंडा विद्रोह को हम लोग दूसरे नाम से उल गुलान विद्रोह भी कहते हैं। और जो मुंडा विद्रोह स्टार्ट हुआ था वो कब से स्टार्ट हुआ था, अठारह सौ पंचानवे से लेके उन्नीस सौ तक चला था और बिरसा मुंडा इसका नेतृत्व किए थे। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, D is the right option. अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ के बिरसा मुंडा का जो विद्रोह था उसी को उल गुलान विद्रोह भी कहा जाता है। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, D is the right option. चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। प्रश्न संख्या 33, प्रश्न संख्या 33 से क्या कर रहा है, बोल रहा है उल गुलान क्या था, उल गुलान क्या था, एक मुंडा विद्रोह था। उल गुलान क्या था, A is the right option. Ulgulan जो था एक मुंडा विद्रोह था, ए यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 34 पर। और प्रश्न संख्या 34 क्या कर रहा है, बोल रहा है भूमिज विद्रोह का नेता कौन था, किसकी बात कर रहा है, प्रश्न संख्या 34, भूमिज विद्रोह का नेता कौन था, तो आप बताएंगे ऑप्शन सी यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा, गंगा नारायण जो थे ये भूमिज विद्रोह के नेता थे, सी यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 35 पर। और प्रश्न संख्या 35 क्या कर रहा है, बोला अल्लूरी सीताराम राजू जो विद्रोह कहां पर हुआ था, और ये साथियों इसको हम लोग क्या कहते हैं, रंपा विद्रोह के नाम से भी जानते हैं। जो रंपा विद्रोह आपसे प्रश्न पूछा जाता है रंपा विद्रोह, और रंपा विद्रोह कब स्टार्ट हुआ था, रंपा विद्रोह जो स्टार्ट हुआ था 1922 से लेके चौबीस, बाईस तेईस में स्टार्ट हुआ था, 1922-24 के बीच में स्टार्ट हुआ था। और राजू रंपा, कौन, राजू रंपा, जो राजू रंपा इसके प्रमुख नेतृत्वकर्ता थे। तो अल्लारू सीताराम राजू जो हुआ था ये कौन, सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, B is the right option. ठीक है, तो 35 का सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे चलते हैं हम लोग अगले प्रश्न पर, प्रश्न संख्या 36 पर चलते हैं। प्रश्न संख्या 36 से क्या कह रहा है, बोल रहा है कि आंध्र के, आंध्र के अल्लूरी सीताराम राजू विद्रोह किसके विरुद्ध हुआ था। ठीक है, तो ये किसके विरुद्ध हुआ था, अंग्रेजों के विरुद्ध में विद्रोह हुआ था। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, C is the right option. Andhra के अल्लूरी सीताराम राजू का विद्रोह अंग्रेजों के विरुद्ध हुआ था। ठीक है, सी यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 37 पर। प्रश्न संख्या 37 क्या कर रहा है, बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन गुडेम रंपा विद्रोह से संबंधित था। ठीक है, तो गुडेम रंपा विद्रोह से संबंधित कौन थे, अल्लारू, अल्लूरी सीताराम राजू जो थे वो रंपा विद्रोह से संबंधित थे। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, C is the right option. चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, प्रश्न संख्या 38। प्रश्न संख्या 38 क्या कर रहा है, महात्मा गांधी और उनकी विचारधारा से प्रभावित होने वाला पहला जनजातीय नेता कौन था। तो आप कहेंगे साथियों मणिपुर में था ये जदोनांग। ठीक है, कौन थे, जदोनांग जो थे ये साथियों क्या महात्मा गांधी की विचारधारा से प्रभावित होने वाले, प्रभावित होने वाले पहले नेता थे। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, Jadonang is the right option. चलिए आगे चलते हैं। जिया तरंग आंदोलन कहां प्रारंभ हुआ था, जिया तरंग आंदोलन को किसने प्रारंभ किया था, जदोनांग। जो जदोनांग थे इन्हीं के द्वारा जिया तरंग आंदोलन को प्रारंभ किया गया था। और ये कहां पर प्रारंभ हुआ था, मणिपुर में प्रारंभ हुआ था। आगे चल से, आगे चल के इस आंदोलन का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था, रानी गैडिनल्लू के द्वारा।
गैड नल्यू के द्वारा इस आंदोलन को आगे बढ़ाया गया था। तो यहाँ पर सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? Manipur is the right option, C यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 40 पर, और प्रश्न संख्या 40 क्या कर रहा है? इनमें से किसका संबंध सनातन आदिवासी महासभा से है? ठीक है, तो जो थेबल ओरांव थे, कौन? थेबल ओरांव जो थे, इनका जो इनका संबंध किससे? सनातन आदिवासी महासभा से। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? A is the right option. चलिए आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 41 पर। प्रश्न संख्या 41, और इसमें बोल रहा है रामोसी जो विद्रोह हुआ था, रामोसी विद्रोह का नेतृत्व चित्तूर सिंह के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या 41, ठीक है, रामोसी विद्रोह कौन सा एक, हाँ तो ये तो बिल्कुल अभी हम लोगों ने पढ़ा कि रामोसी विद्रोह इसका नेतृत्व चित्तूर सिंह के द्वारा किया गया था। संथाल विद्रोह, और यहाँ पर लिखा हुआ बिरसा मुंडा, मुंडा जो विद्रोह था उसका नेतृत्व बिरसा मुंडा के द्वारा किया गया था, जबकि संथाल विद्रोह था इसका नेतृत्व सिद्धो और कान्हो के द्वारा, और किसके द्वारा? सिद्धो और कान्हो के द्वारा इसका नेतृत्व किया गया था। रंगपुर विद्रोह इसका नेतृत्व किया इसके द्वारा किया गया था? धीरजी नारायण के द्वारा किया गया था। कोल विद्रोह बुद्धो भगत के द्वारा इसका नेतृत्व किया गया था। तो ठीक है, तो प्रश्न संख्या 41 आप समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 42 से। तो ऑनलाइन जो क्लास लाइव क्लास है, तो कल की क्लास में हम लोग इसी के आगे स्टार्ट करेंगे, प्रश्न संख्या 42 से अपने क्लास को कंटिन्यू करेंगे। तो जितने भी साथी अगर उनको क्लास इंफॉर्मेटिव लगी हो, अच्छा लगा होगा, तो इसको आप जरूर लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे, ठीक है। और कल की क्लास से हम लोग पुनः 10 बजे उपस्थित होंगे लाइव में, ठीक है। तो आज की क्लास को हम लोग साथियों यहीं पर समाप्त करते हैं। कल पुनः हम लोग 10 बजे उपस्थित होंगे। नमस्कार, धन्यवाद।